सो हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? अभी बहुत बच्चों की ना एक प्रॉब्लम आ रही है कि सर हम सब्जेक्ट क्या सेलेक्ट करें कॉलेज के अंदर। रेगुलर कॉलेज की बात कर रहा हूं मैं, अभी एसओएल वालों का नहीं आया है, फिर भी मैं इस वीडियो के अंदर bcom ऑनर्स, रेगुलर कॉलेज और एसओएल दोनों की वीडियो में बता दूंगा क्या-क्या सब्जेक्ट आपको सेलेक्ट करना है सेमेस्टर पाँच के लिए। सेमेस्टर छः का जब आएगा तब हम फिल कर लेंगे, अभी सिर्फ मैं बात करूंगा सेमेस्टर पाँच के लिए। तो जैसे देख रहे हैं bcom ऑनर्स हमारा सेमेस्टर नंबर फाइव क्या-क्या सब्जेक्ट्स हैं वो सारी चीजें हम एकदम डिटेल में समझेंगे। इस वीडियो के बाद किसी बच्चे का कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा कि सर हमारा क्या रह गया नहीं रह गया, ये चूज करें नहीं करें, किसी तरीके की कोई दिक्कत नहीं होने वाली, ठीक है ना। तो चलिए सर, हमारे सब्जेक्ट्स जो हैं ये टोटल सब्जेक्ट्स हैं। बहुत कंफ्यूजन था बच्चों को, मैंने कहा एक बार सही से लिख ही दो सो that बच्चों को अच्छे से क्लियर हो जाएगा, है ना। इससे कर देते हैं इधर। चलिए सर, ठीक है, होपफुली आपको क्लियर दिख रहा होगा। और मैं लाइन भी डाल देता हूँ बीच में ताकि आपको पता चल जाए कि भैया ये कहाँ से, ये जो देख रहे हैं, अरे कोई दिक्कत जरूरत नहीं है, चलो ठीक है। अब हम पहले बात कर लेते हैं सर किसकी, हम बात कर लेते हैं एक तो रेगुलर कॉलेज, चाहे कोई भी रेगुलर कॉलेज का बच्चा हो, और दूसरी बात कर लेते हैं हम एनसी वेब। एनसी वेब क्या होता है सर? नॉन कॉलेज वुमेन का होता है, जो कि गर्ल्स का कॉलेज होता है, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम देखें तो bcom ऑनर्स ना काफी बच्चे पूछते भी हैं, तो सेमेस्टर वन वाले अगर कोई बच्चा एडमिशन ले रहा हो तो एनसी वेब में bcom ऑनर्स नहीं होता, पहली बात, ठीक है, मैंने लिख दिया तो एनसी वेब में। तो अब ये सिर्फ किसका बच गया सर? सिर्फ रेगुलर का बच गया, सिर्फ रेगुलर का। तो इसका मतलब ये bcom ऑनर्स एनसी वेब का नहीं है, ये सिर्फ किसका है? रेगुलर का है। रेगुलर की हम बात करें तो कुछ हमारे ना कोर सब्जेक्ट है, और ये न्यू एजुकेशन पॉलिसी नहीं, ये आपके जो पुराना सीबीसीएस कोर्स चल रहा था उसका core subject. Sir core subject कौन से होते हैं? कोर सब्जेक्ट वो सब्जेक्ट होते हैं जो आपको पढ़ना ही पढ़ना पड़ेगा, कोई चॉइस नहीं है। तो कोर सब्जेक्ट में किसी बच्चे को कोई कंफ्यूजन ही नहीं है, लेकिन सब्जेक्ट का नाम जान लीजिए आप। मैं पहले रेगुलर की बात करता हूं। एक है प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग और एक है फाइनेंशियल मैनेजमेंट, ये दोनों कोर सब्जेक्ट हैं। और ये दोनों सब्जेक्ट के आपको सारे स्टडी मटेरियल सब कुछ बहुत इजीली वे में मिल जाएगा। तो मेरा, मैं सब्जेक्ट पता है कैसे रेफर करता हूँ, एक तो आपके करियर को भी देखा जाता है कि क्या आगे आपके बेनिफिशियल है, और वो भी बता देता हूँ। दूसरा जो मार्केट में बहुत इजी अवेलेबल है, तो ये दोनों कोर है, दोनों मिल जाएगा। प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग और आपका financial management, principle of marketing की भी वीडियो क्लासेस जो है वो आ गई है, लॉन्च हो चुका है, आप जाके उसको बाय करना चाहते हो तो कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में आपके सारे नंबर वगैरह गिवन है उसके अकॉर्डिंग। और फाइनेंशियल मैनेजमेंट का ऑलरेडी चल रहा है, दो क्लासेस हो चुकी है नए वाले बैच की, आप अभी भी एनरोल करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। अब बात करते हैं हम sir discipline and specific any one, मतलब कि आपका इलेक्टिव सब्जेक्ट है, इसमें से कोई एक चूज करें तो इसमें बच्चा खासा सबसे बड़ी टेंशन का ना परेशानी इसी में ही है। दो सब्जेक्ट चुन लिख कर लिए, अब इसमें से इसमें से एक आता है management accounting, organisation behaviour, micro और ईडी जिसे एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट भी बोल देते हैं। अब जिन बच्चों को एमबीए, एमकॉम और आगे फर्दर कोर कॉमर्स से रिलेटेड स्टडी करना है लाइक सीए, सीएस, सीएफए, तो सर वो बच्चे तो ये चूज करें। आगे ये सब्जेक्ट आएगा, ये मतलब मैनेजमेंट अकाउंटिंग, इसके बुक भी लिख देता हूँ साथ में, साथ के साथ ना बुक भी लिख देता हूँ आपके, और ज्यादा बेटर हो जाएगा अंडरस्टैंडिंग ना। इसके लिए बुक है आरपी रस्तोगी, इसके लिए बुक है T N Chhabra. Sir management accounting के लिए बुक है एम एन अरोड़ा, कहीं भी मिल जाएगा, किसी भी नियर बाय शॉप पे जाइएगा आपको इजीली बुक अवेलेबल होगा, M N Arora. Sir organisation behaviour, micro economics और एंटरप्रेन्योरशिप, हाँ जिन बच्चों को आगे bcom में कुछ नहीं करना और प्रैक्टिकल पार्ट, क्योंकि ये पूरा प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, तो जिन बच्चों को आगे कुछ नहीं करना और आगे कुछ नहीं करने के साथ साथ उनको लगता है कि सिर्फ ग्रेजुएशन करके हमें गवर्नमेंट जॉब वगैरह की तैयारी करनी है और प्रैक्टिकल में इतना ज़्यादा उनका हाथ साफ नहीं है, इन द सेंस के प्रैक्टिकल उनको इतने अच्छे से समझ में नहीं आता, तो गो विद आप मैक्रो इकोनॉमिक्स के साथ जा सकते हैं क्योंकि ये इजी रहेगा, आपने पहले पढ़ा हुआ है। और ईडी नहीं ले सकते या फिर ओबी ले सकते हैं, ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर, ये तीनों ना आपके ऊपर चॉइस करेगा तीनों का तीनों। अगर मैं कहूँ तो आप मैनेजमेंट अकाउंटिंग लीजिए अगर आपका प्रैक्टिकल पार्ट स्ट्रांग है, अगर प्रैक्टिकल स्ट्रांग नहीं है तो इकोनॉमिक्स ले लीजिए जो कि पहले कहीं पढ़ा हुआ है, तो इजीली आपका हो जाएगा वो सारी चीजें, ठीक है। यहाँ पे मैनेजमेंट अकाउंटिंग की भी क्लासेस मिल जाएगी आपको, माइक्रो इकोनॉमिक्स की भी क्लासेस मिल जाएगी, ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर भी पूरा थ्योरी है और एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट भी पूरा थ्योरी है ये, ठीक है। आगे आते हैं डिसिप्लिन इलेक्टिव, एनी वन, कोई भी एक चूज करें। कॉर्पोरेट टैक्स प्लानिंग है, फाइनेंशियल मार्केट इंस्टीट्यूशन सर्विस है आपका, एडवर्टीजमेंट एंड पर्सनल सेलिंग है और बिजनेस स्टैटिस्टिक्स है। ये तीन चार ऑप्शंस अवेलेबल हैं आपके पास। अब अगेन जिसका प्रैक्टिकल पार्ट स्ट्रांग है गो विद बिजनेस स्टैटिस्टिक्स, आपके पास तीन प्रैक्टिकल सब्जेक्ट हो जाएंगे और एक थ्योरेटिकल हो जाएगा। तो जिनका प्रैक्टिकल सब्जेक्ट स्ट्रांग है और साथ के साथ उनके पास टाइम है पढ़ने के लिए तो वो बिजनेस स्टैटिस्टिक्स ले लें, और जिनका मैथ्स का पार्ट स्ट्रांग भी होना जरूरी है तो बिजनेस स्टैटिस्टिक्स, क्योंकि सेमेस्टर फोर में तो पढ़ के आए हो अभी आप, बिजनेस मैथ्स, तो वो ये ले लें। बाकी बच्चे कॉर्पोरेट टैक्स प्लानिंग में ना फिर आपको अभी कोई स्टडी मटेरियल नहीं मिलेगा। बाकी कॉर्पोरेट टैक्स प्लानिंग भी बहुत अच्छा सब्जेक्ट है। अगर आपने सेमेस्टर तीन में अच्छे से इनकम टैक्स पढ़ा हुआ है तो आपको सेल्फ पढ़ना पड़ेगा, इसके लिए बस स्टडी मटेरियल नहीं है, अदरवाइज सब्जेक्ट बहुत अच्छा है ये, ठीक है। मैं ये कहूँगा जिनको आगे टैक्स एडवाइजरी या टैक्स से रिलेटेड किसी वर्क में जाना है वो ले सकते हैं। फाइनेंशियल मार्केट इंस्टीट्यूशन आपने पहले ही ले लिया है मार्केटिंग, तो नो नीड टू, अब लेने की जरूरत नहीं है, ये देंगे ही नहीं क्योंकि आप पहले ही आपको प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग मिल गया है, तो इसमें शायद ऑप्शन ना दे, दोनों में से एक दे, अगर देता है तो आप ये ले सकते हो क्योंकि ये कुछ ना कुछ पार्ट्स आपका कनेक्टेड रहता है, तो ये ले सकते हो। एडवर्टीजमेंट पर्सनल सेलिंग, ये भी मार्केटिंग, ये दोनों को दोनों टॉपिक ना मार्केटिंग से रिलेटेड है, तो जिन बच्चों ने अगर प्रिंसिपल, अगर टीचर्स इसमें से कोई एक प्रोवाइड कर रहे हैं तो आप ये ले सकते हो। तो अब यहाँ पे दो किस्म के बच्चे हैं, एक बच्चे जिनको थ्योरी पसंद है और एक बच्चे जिनको प्रैक्टिकल पसंद है। जिन बच्चों को थ्योरी पसंद है, पहले दो में तो कोई चॉइस नहीं है, थ्योरी में से आप इकोनॉमिक्स ले लीजिए और यहाँ पे आप क्या ले सकते हैं सर, या फाइनेंशियल मार्केट ले लीजिए या फिर आप एडवर्टीजमेंट पर्सनल सेलिंग ले लीजिए। अगर आपको लगता है कि सर स्कोरिंग करना है और थोड़े अच्छे मार्क्स आ जाए और आगे हम कॉमर्स से कनेक्टेड रहेंगे, तो आपको लेना है principle of marketing, financial management, management accounting. इनकी बुक्स अलग-अलग राइटर की होती है, कौन सी बेस्ट बुक है जो मुझे पता है बेस्ट बुक मैं उसी के नाम लिख रहा हूँ। कॉर्पोरेट टैक्स प्लानिंग आपका गिरीश आहूजा का बुक आ जाता है आपका, फाइनेंशियल मार्केट और एडवर्टीजमेंट और बिजनेस स्टेट का जेके ठुकराल बुक आता है आपका, जेके ठुकराल, जेके ठुकराल, ठीक है। ये था bcom ऑनर्स और रेगुलर कॉलेज वाले के लिए। मेरे हिसाब से सारी कंफ्यूजन दूर हो गई होगी आपको क्या लेना चाहिए। मैं एक बार फिर कंटिन्यू कह दूं सर, कोर सब्जेक्ट की बात नहीं कर रहे, मैं इसमें से होता तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट चूज करूंगा और इस वाले में से स्टैट्स चूज कर लूंगा, या फिर मैं एडवर्टीजमेंट या प्रिंसिपल कॉर्पोरेट टैक्स प्लानिंग नहीं लूंगा क्योंकि स्टडी मटेरियल अवेलेबल नहीं है मार्केट के अंदर और उसमें अच्छा खासा प्रॉब्लम होगा, ना तो टेन ईयर मिलेगा, कुछ भी नहीं मिलेगा। साथ के साथ आपको ये भी देखना चाहिए कि किस सब्जेक्ट का टेन ईयर मार्केट में अवेलेबल है। जैसे बिजनेस स्टैट्स का इजीली मिल जाता है आपका और एडवर्टीजमेंट एंड पर्सनल सेलिंग का इजीली अवेलेबल हो जाता है, तो इनमें से कोई सब्जेक्ट ले लूंगा, ठीक है। अब आ जाते हैं एसओएल। एसओएल के अंदर कोर सब्जेक्ट जो है प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग और ये दोनों तो सेम है, बुक्स भी सेम रहने वाली है, सब्जेक्ट सिलेबस भी बिल्कुल सेम है। अब इसके अंदर से मैं बच्चों को बोलूंगा फिर से अगेन ये ले लीजिए आप, अगर आपको आगे फर्दर एमबीए, अब मैं ये क्यों कह रहा हूं सर, ये क्यों नहीं कह रहे आप लेने को, इसके पीछे रीजन है कि ये थ्योरेटिकल सब्जेक्ट भी देखो, ये भी एमबीए में आएगा और ये भी एमबीए में आएगा, दोनों एमबीए में आएगा, लेकिन एमबीए में आपको कोचिंग नहीं मिलेगी। आज आप इस, आज भी आप इसको सेल्फ करोगे और जब एमबीए में ये सब्जेक्ट आएगा तब भी आप सेल्फ कर सकते हो। इससे बेटर है कि आप मैनेजमेंट अकाउंटिंग ले लीजिए और इससे आपका बेनिफिट हो जाएगा। कॉस्ट का एडवांस वर्जन है आपका ये, आगे बाकी सी ए, सी एस या ए सी सी ए कोई भी प्रोफेशनल कोर्सेज करेंगे तो उसके अंदर मैनेजमेंट अकाउंट की जरूरत पड़ेगी आपको।
सर एडवर्टीजमेंट प्रेस इसके अंदर दो ऑप्शन है तो सर जिसका आपका प्रैक्टिकल पार्ट स्ट्रांग है वो स्टैट्स ले ले और जिसका थ्योरेटिकल पार्ट स्ट्रांग है हर बच्चा अपने आप को जानता है वो क्या ले ले, ये कोई बुराई नहीं है। हाँ अब जो बच्चा प्योरली ग्रेजुएशन के बाद मैक्सिमम बच्चे bcom वाले एमबीए की तरफ जाते हैं, कैट देते हैं इस तरीके से, तो ये कोर सब्जेक्ट है सर, मैनेजमेंट अकाउंटिंग लीजिए और आप ले लीजिए advertisement and personal selling. Business stats MBA के अंदर कई बार नहीं पूछा जाएगा जो एमबीए के लिए। बाकी और सब्जेक्ट है जो गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करना चाहते हैं सर वो स्टैट्स ले लीजिए, क्योंकि बहुत सारे डिपार्टमेंट में स्टैटिक्स के स्पेशल वैकेंसीज आ जाती हैं, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा होपफुली आपको क्लियर हुआ होगा। इस वीडियो में मैंने सारी चीजें आपको बताने की कोशिश करी है bcom ऑनर्स के लिए। अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए और अगर लगता है कि आपको बेनिफिट हुआ है इससे सिलेक्शन में तो डेफिनेटली कमेंट में लिखिएगा। और कमेंट में अगर किसी तरीके की भी आपको कोई चीज़ें चाहिए, क्वेरी हो तो आप कमेंट लिखिए, कमेंट का रिप्लाई हम कर देंगे। और साथ के साथ रहा हमारा सर किस चीज़ की बात कर रहे हैं सर, क्लासेस की। हमारी ऑनलाइन क्लासेस यूट्यूब के ऊपर भी डल रही है, जैसे आपका फाइनेंशियल मैनेजमेंट डल रहा है, आप जाके वहां पे देख सकते हैं। अभी प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग की क्लास स्टार्ट हो जाएगी, बिजनेस स्टैट्स भी यूट्यूब के ऊपर डल रहा है, सारी चीजें। जिनको पेड कोर्सेज में लेना है, लाइव कोर्स ज्वाइन करना एकदम प्रीमियम तरीके से, जिसमें डाउट हो जाए, सारी चीजें हो जाए, वो ज्वाइन कर सकता है। बहुत सारे बच्चों के रेगुलर बच्चे थे जिन्होंने कहा कि सर आ, मैंने अभी 15 अगस्त के आ, मैंने कोर्स का प्राइस फोर डबल नाइन यानी फाइव हंड्रेड किया हुआ था, लेकिन बहुत बच्चे नहीं ले पाए थे उन ड्यूरेशन में, तो हमने आज फिर से स्टार्ट कर दिया है। आज आप इजीली ज्वाइन कर सकते हो। और प्रिंसिपल ये दोनों सब्जेक्ट का एक कॉम्बो प्राइस आपको ऑफर हो जाएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वो सारी प्राइस वगैरह वहां बता देंगे, आप पूछ सकते हो। दोनों का कॉम्बो प्राइस यहाँ पे ऑफर आ जाएगा, ठीक है। तो ये था पूरा का पूरा bcom ऑनर्स, होपफुली आपको समझ में आएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके के इंफॉर्मेशन के लिए।